वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा शाउट आउट मेरे second channel two M solo pods को, जहां पे मैंने यहाँ पे कंटारा का हिंदी रिव्यू अपलोड किया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो यार जाके देखो, चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में, और सब्सक्राइब करना चैनल को। सो गाइज यहाँ पे हल्क से रिलेटेड कि क्या यहाँ पे एक्चुअली में रीजन हो सकता है कि सकार तो हमें हल्क के साथ देखने को मिले हैं she Hulk के एपिसोड की एंडिंग में, लेकिन उनके साथ उनकी मदर यानी कि क्यारा ओल्ड स्ट्रॉन्ग हमें देखने को नहीं मिली, जो कि यहाँ पे प्लेनेट हल्क स्टोरी लाइन में या फिर वर्ल्ड वॉर हल्क की स्टोरी लाइन में बताई गई थी कि हल्क को उन्होंने यहाँ पे ट्रेन किया था जब उन्हें उनको यहाँ पे पकड़ा गया था सकार के प्लेनेट पे, और वहां पे उन्हें ट्रेनिंग कराने में या फिर उन्हें काम कराने में मदद करी थी। और यही शायद से थॉर रैग्नारोक की उस स्टोरी लाइन में हुआ होगा जब यहाँ पे एज ऑफ अल्ट्रॉन में यहाँ पे प्लेनेट सकार पे लैंड किए थे और वो बहुत ज़्यादा एनरेज थे, डिस्ट्रक्शन मचा रहे थे, लेकिन जो काबू करने में सफल यहाँ पे रही है ना वो कियारा ओल्ड स्ट्रॉन्ग ही रही है अपनी पावर्स का यूज करके, क्योंकि उनके पास यहाँ पे उनको शैडो क्वीन कहा जाता था और साथ ही साथ में उनके पास ओल्ड पावर्स थी, तो इसलिए उनका यूज करके उन्होंने यहाँ पे ब्रूस बैनर को कंट्रोल में लाया और हल्क की उस पर्सनैलिटी को यहाँ पे चैंपियन ऑफ सकार बनने में हेल्प करी। लेकिन यहाँ पे एक्चुअली उनके साथ हुआ क्या, ये एक बहुत ही बड़ी मिस्ट्री है, क्योंकि थॉर रैग्नारोक में नहीं हमें कियारा ओल्ड स्ट्रॉन्ग का जिक्र देखने को मिलता है, नहीं यहाँ पे सन ऑफ हल्क यानी कि सकार का जिक्र देखने को मिलता है। इसका एक रीजन ये भी हो सकता है कि क्योंकि यहाँ पे मार्वल फेज थ्री में कोई भी एक्सपेक्टेशन या फिर कोई भी फर्दर प्लानिंग यहाँ पे नहीं थी ब्रूस बैनर के कैरेक्टर के लिए कि उनको यहाँ पे फेज फोर और फेज फाइव में किस तरीके से यूज किया जाएगा या फिर she Hulk के लिए आगे चल के उनकी डायरेक्शन क्या होने वाली है। लेकिन अब जब यहाँ पे she Hulk की एंडिंग में हमें यह बताया गया है कि सकार पे एक सीक्रेट मिशन पे गए थे और एक्चुअली वहां पे क्या हुआ ब्रूस बैनर के साथ, क्यों उन्होंने वहां पे सकार को अपने साथ लाया और क्या वो रीजन है जो इस वक्त कुछ खिचड़ी पक रही है कहीं ना कहीं यहाँ पे सकार के माइंड में। क्योंकि रिमाइंड कर दूं आपको कि सकार को एज ए टीन एजर यहाँ पे इस सीरीज के एंड में दिखाया गया था और उनके सर पे कुछ बाल नहीं थे, उसका भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कनेक्शन है। सबसे पहले देखो यार यहाँ पे सकार थे कहाँ और उनकी वाइफ थी कहाँ थॉर रैग्नारोक की स्टोरी लाइन के टाइम पे।
कॉमिक्स में हमें
चीज बताई गई थी कियारा ओल्ड स्ट्रॉन्ग एक कोकून क्रिएट करती है जिसमें यहाँ पे सकार जो है अपनी टीन एज तक पूरे एक साल तक जो है वो टीन एजर की लेवल तक पहुंच जाते हैं और फिर वो उस कोकून से बाहर निकलते हैं। तो हो सकता है कि यहाँ पे कियारा ओल्ड स्ट्रॉन्ग जो है ना अपने सन को यहाँ पे रेज करने में बिजी थी, लेकिन जैसे ही यहाँ पे हल्क जो है ऑफ वर्ल्ड हुए और यहाँ पे सकार का जन्म हुआ तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कियारा ओल्ड स्ट्रॉन्ग को कैप्टिव होल्ड करके, क्योंकि ग्रैंड मास्टर हमें जो है थॉर रैग्नारोक के पोस्ट क्रेडिट सीन में कुछ पागलपंती वाली हरकतें करती हुई नजर आई, लेकिन जैसे ही उन्हें पता चला होगा सन ऑफ हल्क यहाँ पे जो है उसको एक नए चैंपियन की तरह देखते होंगे और उसी के प्रेशर में या फिर तो वो कैप्टिव रखा गया होगा उनकी मदर को और सकार को उसी प्रेशर में आकर फाइट करना पड़ा होगा। लेकिन मुझे लगता है कि ये पासा जो है ग्रैंड मास्टर के ऊपर उल्टा ही पड़ गया होगा, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि कॉमिक्स में भी यहाँ पे अपनी ओल्ड पावर से पूरे प्लेनेट सकार को डिस्ट्रॉय करने के लिए जाने गए हैं या फिर उनके लोगों को जो है हिप्नोटिकली कंट्रोल करने के लिए जाने जाते हैं सकार। और सेल्फ सेम चीज मुझे लगता है कि प्लेनेट सकार पे तभी हुई होगी, यानी कि शायद से उनकी मदर ने ओल्ड पावर का यूज किया है या फिर जो इन दोनों ने मिलकर जो इतनी डिस्ट्रक्शन मचाई है कि ग्रैंड मास्टर को अल्टीमेटली एक अल्टीमेटम या फिर एक एसओएस सिग्नल भेजना पड़ा अर्थ पे एक सकारियन शिप के थ्रू।
लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे बड़ा ट्विस्ट यहाँ पे मार्वल स्टूडियोज इसमें डाल सकता है मल्टीवर्स सागा इंकर्जन्स का और ऑल्टरनेट रियलिटीज वाली जो कि चीज़ हमें लोकी के सीजन वन में के एंड में देखने को मिलती है, जब यहाँ पे ऑल्टरनेट ब्रांच जो क्रिएट होती है ना तो उसका इफेक्ट हमें प्लैनेट सकार पे भी पड़ता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि आपको पता है कि प्लैनेट सकार पे बहुत सारी रियलम्स का कचरा या फिर बहुत सारी यूनिवर्स का कचरा डंप होता है, यानी कि प्लैनेट स्कार हर किसी रियलम से उन डेविल होल्स के थ्रू, जिनके थ्रू यहाँ पे थॉर और ब्रूस बैनर एस्केप करते हैं रैग्नारॉक मूवी में, तो कहीं ना कहीं उनसे हमें एक बहुत ही बड़ा कनेक्शन ये देखने को मिल सकता है कि जो डिफरेंट रियलिटीज क्रिएट हुई है ना, या फिर जो इंकर्जन वाला एंगल हमें Doctor Strange Multiverse of Madness में टीज किया गया था, उनकी वजह से वो कहीं ना कहीं रियलिटीज ऐसे टकराई है जिनका यहाँ पे डायरेक्ट इंपैक्ट प्लैनेट सकार की उन डेविल होल्स पे पड़ा है और वहां पे हमें इमर्ज होते हुए नजर आएंगे या फिर जो है टेलीपोर्ट होते हुए नजर आएंगे हल्क के कुछ ऐसे आर्च एनिमी जो कि हल्क को हेट करते हैं, या फिर जो है हल्क के काफी सारे इविल वेरिएंट्स या फिर अबोमिनेशन का एक ट्विस्टेड वेरिएंट जो कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले कर सकता है प्लैनेट सकार वाली स्टोरी लाइन में या फिर world war hulk वाली स्टोरी लाइन में।
और काफ़ी सारे लोग
ये कह रहे हैं कि क्या यहाँ पे इसका कनेक्शन जो है गैलेक्टस से भी हो सकता है, क्या उसने सकार प्लैनेट पे अटैक किया है और उसी के रिलेटेड यहाँ पे जो है बुलाया गया था ब्रूस बैनर को। तो मुझे नहीं लगता कि इतने बड़े विलन को जिसको MCU आगे के बड़े फेजेस के लिए बचाना चाहिए, क्योंकि कैंग जैसा एक बहुत ही बड़ा विलन अभी मल्टीवर्सल लेवल पे सुर्खियां बटोर रहा है, क्योस पैदा कर रहा है मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की कंटिन्यूटी में, तो ऐसे में कोई और बड़ा विलन जो है उसकी अभी मुझे नहीं लगता कि कोई भी जरूरत है। और ऐसे में मुझे लगता है कि फैंटास्टिक फोर जो मूवी होने वाली है ना, फैंटास्टिक फोर मूवी नहीं है जो कि हमने 2015 में देखी थी या फिर उससे पहले देखी थी, ये बिल्कुल ही डिफरेंट मूवी होने वाली है जहां पे हमें सबसे ज्यादा कनेक्शन जिस विलन से करवाया जाएगा वो यहाँ पे डॉक्टर डूम हो सकता है।
उस टाइप की
हालांकि सकार का भी यहाँ पे जो है कनेक्शन बहुत सारी मूवीज यानी कि हल्क की जो अगली सोलो मूवी आने वाली है जिसमें हमें सकार का या फिर she Hulk का कैमियो देखने को मिलता है, जैसा कि यहाँ पे she Hulk की एंडिंग रिवील भी करती है कि केविन उनसे कहते भी हैं कि तुम्हें बड़े स्क्रीन पे मिलूंगा। ऐसे में शायद सकार हमें और भी मूवीज में जो है ब्रूस बैनर के साथ कैमियो करते हुए जरूर नजर आएंगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पे केविन फाइगी का अल्टीमेटली यही प्लान है कि hulk movie में हमें she Hulk भी देखने को मिलेगी। सकार पे यहाँ पे आ, क्या हुआ था और एज ऑफ अल्ट्रॉन पे जाने के बाद जब वो आए थे प्लैनेट पे अराइव हुए थे तो उनके साथ क्या चीज़ें हुई थी, किस तरीके से वो अपनी वाइफ वगैरह से मिले थे, ये सब चीज़ें हमें वहीं देखने को मिलेगी। और जो अजीब सा हेयर कट था ना जिसके बारे में मैंने आपको कहा था कि एक्सप्लेन करूंगा, तो बेसिकली जिस तरीके से थॉर को अपना हेयर कट यहाँ पे स्टैनली ने दिया था ना वहाँ पे हेयर ड्रेसर के तौर पे मिलकर, तो मुझे लगता है कि ज़बरदस्ती उनको भी यही हेयर कट दिलवाने करने की कोशिश की गई थी, शायद से जो है पूरी तरीके से फाड़ के रख दिया था उस ड्रेसिंग रूम को भी शायद से सकार ने, यानी कि वो अल्टीमेटली बहुत ज़्यादा पावरफुल है। शायद से इस भोली भाली शक्ल के पीछे एक बहुत ही बड़ा मॉन्स्टर छुपा है जो कि इस वक्त जो है हल्क भी अपनी फैमिली से हाइड कर रहे हैं। सो गाइज आपका क्या सोचना है इन सारी चीज़ों के बारे में कि किस तरीके से आगे चल के हमें हल्क और उसके सन की स्टोरी लाइन प्रोग्रेस करती हुई MCU में नजर आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्द नई वीडियो में। Till then take care and be marvellous.